सुप्रभात बच्चों, आज हम पुस्तक वसंत का पहला पाठ जो है वह चिड़िया जो करेंगे। और यह एक कविता है। इस कविता के माध्यम से हम यानी कि इसके जो अर्थ करते हुए हम इसके दोहराई करेंगे। वह चिड़िया जो कविता जो है उसके कवि हैं केदारनाथ अग्रवाल जी। तो अब हम करेंगे कविता वह चिड़िया जो। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे झुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि वह चिड़िया जिसके पंख नीले हैं, वह दूध भरे झुंडी अर्थात ज्वार के दूध से भरे दाने रुचि से खा लेती है। उसे दूध युक्त या दूध का स्वाद जो है बहुत पसंद है। चिड़िया छोटी और संतोष करने वाली है। मुझे अन्न से बहुत प्यार है और उसे अनाज से बहुत प्यार है। मुझे यानी कि इसका अर्थ है चिड़िया को अनाज से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि वह चिड़िया मुक्त कंठ खोलकर बहुत ही मधुर स्वर में गाती है। कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर मधुर स्वर में गाती है, जिससे जंगल के पेड़ पौधे और उसमें रहने वाले पशु पक्षियों को बहुत खुशी मिलती है। रस उंडेल कर गाना यानी कि मधुर स्वर में गाना। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह आसमान में मधुर गीत गाते हुए स्वतंत्र रूप से उड़ती है और उसे एकांत से बहुत प्यार है। विजन क्या होता है? एकांत। आगे देखिए, वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि चिड़िया अपनी चोंच से उस नदी का पानी लाती है, चढ़ी नदी का दिल दिल टटोल कर, यानी कि जिसका जल किनारे तक भरा होता है, जो लबालब होती है, उस नदी का पानी चिड़िया अपनी चोंच में भरती है। जल का मोती ले जाती है और उस अथाह जल राशि से जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। उसे अपनी यानी कि वो जल पीकर अपनी प्यास बुझाती है और वह छोटी तथा गर्व करने वाली चिड़िया है, क्योंकि उनके नीले पंख जो हैं अत्यंत सुंदर हैं और चिड़िया को नदी से बहुत प्यार है। ये थे वह चिड़िया जो कविता के अर्थ। धन्यवाद।